गुरुग्राम के विकास में स्मार्ट योजनाव का जिक्र करते हुए राव इंदरजीत सिंग ने कहा कि अभी देश के सभी स्मार्ट सिटी की घोशना नहीं हुई हर्याना में भी फ्रिदाबाद की ही घोशना हो पाई है ऐसे में गुरुग्राम को स्मार्ट सीटी की रेश में शामिल करने की कोशिश की जा रही है राव इंदरजीत सिंग ने एक बार फिर गुरुग्राम को स्मार्ट सीटी की रेश में शामिल नहीं करने के पीछे अधिकार्यों की कारे पढ़नाली पर स्वालिया निशान खड़ा किया हलांकी गुरुग्राम के विकास के लिए अपनी प्रतिभत्ता दिखाते हुए केंद्री राजे मंत्री ने कहा कि बेशक से गुरुग्राम स्मार्ट सीटी ना बने लेकिन भर्याना सरकार अपने वायदों को पूरा करते हुए इसे स्मार्ट सीटी बनाएगी असर, इसमेंटिंग के बारे में क्या दिकारियों का रहुआ है देखिए, अब धानमंत्री और भारत सरकार की तरफ से 28 ऐसी योजना हैं जिनके ओपर चिंतन करने के बाद अमल करना बकाया है, चिंतन करने के बाद फैसले हो गए, लेकिन अमल के अंदर कहीं कमजोरी नजर आ मंत्री को ये आदेश दिये हैं कि साल के अंदर चार दिशा जो पहले विजिलेंस और मॉनिटरिंग कमिटी नाम होता था, उसका नाम तबदील करके दिशा नाम रख दिया है और ये 28 कारिकरम जो भारत सरकार की तरफ से एक पस्तावित हैं, भारत सरकार का जिसके अंदर प आज ये पहरी मीटिंग करनी पड़ रही है, दूसरी मीटिंग करनी पड़ रही है और जो अब एक बार फैसले हो गए हैं, उनको जमीनी गूप के उपा अमली जामा पहनाने के लिए प्रयास चल रहे हैं, सरकार को चुने हुए केंदे सरकार को और मेरे समझता हूं, हर्या गुरुग्रामे स्मार्ट सीटी के स्वाल पर राव इंदरजी सिंग एक बार फिर ना खुश न जर आए, तो वहीं केंद्री योजनाव को लागू करने में कोताही बर्तने वाले अधिकार्यों के खिलाब, सक्ति बर्तते हुए एक नुवंबर तक केंद्री योजनाव को स अपल बनाने का निदेश दिया, समाचार एक्सप्रेस के लिए गुरुग्राम से मोहित कुमार नवीन की रिपोर्ट